Amazon और Flipkart जैसे e-commerce platform पर festive sales के दौरान जम कर बेकरी करने वाले sellers अब आ गए है ED यानि की enforcement direct rate के घेरे में और यहाँ पर छापे मारी का सिल सिलाज शुरू हो गया है दरसल ED ने इन platforms के 12 बड़े sellers के खिलाफ जाच शुरू कर दी है क्योंकि इनके उपर आरोप है कि उन्होंने फॉरेक्स यानि की विदेशी मुद्रा से जो related rules है उनका उलंगन किया है इसी के तहट ED ने दिली, मुंबई, बैंगलॉर, हैदरबाद, पंचगुला की 22 जगहों पर इन sellers के stores और offices पर छापे मारी की जिसके दौरान जो computers, gadgets और जो documents है उनको जब्त कर लिया गया है इन sellers पर ये भी आरोप है कि इनोंने sales के दौरान money laundering यानि की पैसो का हेर फेर किया है ED Cake official ने ये भी बताया कि इस बात की भी जाच की जाएगी कि ये जो e-commerce platforms है क्या ये sellers की inventory है उस पर कोई चेक रखते हैं क्या उस पर किसी तरीके की नज़र रखी जाती है या नहीं इस पूरी जाच का एक reason और है वो ये है competition को खत्म करने की कोशिश है दरसल जो All India Consumer Products Distributors Federation है वो लगातार ये जाम लगाता रहा है लगातार ये शिकायत करता रहा है कि जो e-commerce platform है ये कुछ चुनिंदा sellers के ही products को search में ज्यादा दिखाते हैं और ये sellers भी अच्छे खासे discount देकर customers को अपनी और खीच लेते हैं और ये दोनों जो platforms हैं और जो sellers हैं ये मिलकर बाजार में competition खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं जिसका सीधा जो खामियाजा है वो छोटे व्यापारियों को जीलना पड़ रहा है इस पूरी खबर पर आप क्या सोचते हैं हमें comment box में बताए और आपकी काम की ऐसी और जानकारी के लिए NDTV Profit Hindi को जरूर सब्सक्राइब करें